हेलो स्टूडेंट, आज हम गद्य खंड का पाठ चार का पढ़ेंगे और इसमें है रामधारी सिंह दिनकर जी की जीवनी को हम पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं रामधारी सिंह दिनकर जी की जीवनी। ठीक है, ये देखिए, रा, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी एक विख्यात एवं प्रतिष्ठित कवि तो थे ही, साथ ही साथ वे एक एक उत्कृष्ट कोटि के गद्यकार भी थे और छाया उत्तर काल के अधिक प्रतिष्ठित कवि माने गए हैं। अर्थात राष्ट्रकवि रामधारी रामधारी सिंह दिनकर जी को देखिए राष्ट्रकवि भी कहा जाता है। यहाँ से एक प्रश्न आपका बनता है, ऑब्जेक्टिव प्रश्न यहाँ से एक पूछा जा सकता है आप लोग से कि रा, रामधारी सिंह दिनकर जी निम्नलिखित में से क्या थे? तो एक राष्ट्र कवि थे। ठीक है, और वे उत्कृष्टकार के क्या थे? गद्यकार थे। यहाँ से भी एक प्रश्न पूछता है कि रामधारी सिंह दिनकर जी निम्नलिखित में से क्या थे? तो रामधारी सिंह दिनकर जी गद्यकार थे। ठीक है, और वो छायावत्तर काल के एक प्रतिष्ठित कवि माने गए हैं। तो छाया उत्तर काल क्या होता है? तो देखिए, जब छायावत्तर काल का मतलब ये है कि जब भी हम प्रकृति में मनुष्य की कल्पना करते हैं तो वो छायावाद कहलाता है। ठीक है, जैसे हम मान लेते हैं कि प्रकृति में मनुष्य की कल्पना मतलब कि जैसे कोई पेड़ है तो पेड़ बोल रहा है, सूर्य की बातें कहीं तो सूर्य देख रहा है, मुस्कुरा रहा है, चंद्रमा, इस तरह से जो प्राकृतिक चीज़ें हैं उनके जो हाव भाव हैं वो अगर मनुष्य की तरह है, उनका स्वभाव मनुष्य की तरह करके कोई कविता या कोई गद्य लिखा गया है तो उसको छायावाद कहा जाता है। तो उस काल के ये प्रतिष्ठित कवि थे रामधारी सिंह दिनकर जी। आइए आगे देखते हैं। रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म बेगूसराय जनपद के सिम, सिमरिया में 23 सितंबर 1908 में हुआ था। उनका जन्म कहाँ हुआ था? बेगूसराय में। कि कौन सा गांव था? सिमरिया। कब हुआ था? 23 सितंबर 1908 में। 23 सितंबर 1908 में उनका जन्म। और उनके पिता का नाम रवि सिंह था और माता का नाम मानरूप देवी था और उनकी पत्नी का नाम श्यामवती देवी था। तो देखिए, जीवन परिचय से भी बहुत प्रश्न आपके यहाँ से तीन चार प्रश्न ऑब्जेक्टिव पूछे जा सकते हैं बोर्ड में कि रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कहाँ हुआ था, रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म किस का, जन्म का स्थान क्या था, मतलब गांव का नाम क्या था, रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म कब हुआ था, यानी 23 सितंबर 1908 को।
और उनके पिता का नाम क्या था? तो रवि सिंह। उनकी माता का नाम मानरूप देवी। तो यहाँ से आपके चार पाँच प्रश्न ऑब्जेक्टिव पूछे जा सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। उनकी शिक्षा क्या थी? उनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव से ही संपन्न हुई थी। 1928 में मोकामा घाट रेलवे मोकामा घाट से रेलवे रेलवे से उन्होंने हाई स्कूल से मैट्रिक पास किया, मतलब हाई स्कूल की परीक्षा पास की। और 1932 में पटना कॉलेज से बीए ऑनर्स हिस्ट्री में पास किया। ठीक है, उनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव में हुई थी और उसके बाद वो मैट्रिक मोकामा से पास किए और 1932 में उन्होंने बीए ऑनर्स हिस्ट्री से पटना कॉलेज से पास किया। ठीक है, फिर उनकी नौकरी उन्होंने सर्विस कहाँ किया? तो एच ई स्कूल के प्रधानाध्यापक रहे। यह जो स्कूल है ये बरबीघा में है। उन्होंने सब रजिस्ट्रार का भी पद संभाला और जनसंपर्क विभाग में सब डायरेक्टर भी रहे। बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर रहे और भागलपुर विश्वविद्यालय के उपकुलपति का भी दायित्व संभाला और भारत सरकार में हिंदी के सलाहकार भी रहे। ठीक है, तो उनकी नौकरी जो थी रामधारी सिंह दिनकर जी की बहुत अच्छी थी कि देखिए वो अब इसमें से भी आपका प्रश्न पूछ सकता है आपसे कि जो है निम्न निम्न में से कौन से कवि जो हैं वो बिहार विश्वविद्यालय के हिंदी के प्रोफेसर रहे और आपसे चार पांच कवियों लेखकों के नाम पूछ देगा, जैसे रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, ऐसे ही तीन चार आपको लेखकों के नाम दे देगा और आपको बताना होगा कि बिहार विश्वविद्यालय के हिंदी के प्रोफेसर आपके रामधारी सिंह दिनकर जी को बनाया गया था। उसके बाद कुलपति बनाया गया इनको और ये भारत सरकार में हिंदी के सलाहकार भी रहे। देखिए इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, इनको ध्यान से पढ़िएगा। आपकी प्रथम कविता छात्र सहोदर थी जो 1925 में प्रकाशित हुई थी और उसके बाद बाद भिन्न भिन्न पत्रिकाओं में रचना छपने का क्रम प्रारंभ हो गया और इसे कई प्रतिष्ठित कृतियां हैं, मतलब कई सारी इनकी अच्छी अच्छी रचनाएं हैं। आइए देखते हैं कौन कौन सी हैं। देखिए काव्य में काव्य प्रसंग में उन्होंने लिखा था प्राणभंग, रेणुका, हुंकार, रसावती, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी, नीलकुसुम, उर्वशी, परशुराम की प्रतीक्षा, कोमलता और कवि और हरे रा, हरे की को हरे नाम आदि महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं हैं। इनको भी आप याद कर लीजिएगा, यहाँ से भी आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनते हैं। ठीक है, गद्य की रचनाएं।
मतलब गद्य में उनकी क्या रचना थी? मिट्टी की ओर, अर्धनारीश्वर, संस्कृति के चार अध्याय, काव्य की भूमिका, वीर व्हाट पीपल और शुद्ध कविता की खोज और दिनकर जी की डायरी। ये क्या है उनकी सारी गद्य रचनाएँ हैं। देखिए, इस रचना में जो अर्ध अर्धनारीश्वर है, वो आपको अपने इस बुक में पढ़ना है, यानी दिगंत गद्य में आपको अर्धनारीश्वर के बारे में पढ़ना है। ठीक है, इनको क्या क्या सम्मान मिले हैं, ये भी हम देख लेते हैं। तो इनको जो सम्मान मिले हैं आपका, वो देखिए, वो आपको संस्कृति के चार अध्याय पर साहित्य अकादमी और उर्वशी के लिए भारतीय ज्ञान पीठ पुरस्कार प्राप्त में हुआ है। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछता है कि रामधारी सिंह दिनकर जी को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार मिला? तो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। और साहित्य अकादमी की तरफ़ से कौन सा पुरस्कार मिला है? <clears throat> साहित्य संस्कृति के चार अध्याय के लिए उन्हें साहित्य अकादमी की तरफ़ से उन्हें पुरस्कार मिला। वो राज्यसभा के सदस्य भी रहे और और राष्ट्र के कवि भी माने गए और उन्हें पद्म भूषण से भी पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया। ठीक है? और उनका महत्व क्या था और? देखिए, राष्ट्रीय चेतना के साथ साथ वे सांस्कृतिक चेतना के भी गायक थे और इतिहास भारतीय संस्कृति का उनका विशाल अध्ययन विशाल था। जितना श्रेष्ठ काव्य था, उतनी श्रेष्ठ, उतना ही सक्षम और श्रेष्ठ गद्य भी है उनका। ठीक है? तो इस तरह से ये रामधारी सिंह दिनकर जी की का जीवन परिचय है। इसको बहुत बार बार आप लोग सुनिएगा, जिससे कि आप लोग का बहुविकल्पीय प्रश्न तैयार हो जाएगा। और और बार बार सुनने से आपको, अगर आप वीडियो देखने में का टाइम नहीं मिल रहा है आपको तो आप इसको सुनिए ज़रूर, ताकि आपकी परीक्षा से पहले ही बहुत अच्छी तैयारी हो सके। ठीक है?